Hello friends, welcome to Madhav Dresses. Madhav Dresses में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको फ़ोटो फ्रेम की ये ड्रेस बनाना सिखाऊँगी और इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हर साइज़ में हम फ़ोटो फ्रेम का जो ये ड्रेस है उसको कैसे बना सकते हैं। तो जैसे कि देखिए हमारे पास फ़ोटो फ्रेम होते हैं, हमारे मंदिर में ये चित्र होते हैं, इनको देखिए इनकी ये जो चारों तरफ की साइड है ये देखिए कैसे ख़राब हो जाती है कुछ दिन के बाद। तो जब हम इसको ये इस तरह से ड्रेस बनाएंगे और यहाँ पर इसको ड्रेस को पहना देंगे तो ये बहुत ही सुंदर लगेगी और ये सब चीज़ इसकी छिप जाएगी। तो जैसे कि ये थोड़ा सा डल सा हो गया है, ये बहुत ही प्यारा लगेगा। तो इस तरह से हम यहाँ पर देखिए मेरे पास एक और तस्वीर है, ये शिवशंकर भोलेनाथ की तस्वीर है और तो हम आज मैं आपको इसकी ड्रेस बनाना सिखाऊंगी, सेम ऐसी ही जैसे मैंने ये बनाई है। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इस फ्रेम को देखिए, जैसे कि हम इसकी अभी ड्रेस बनाएंगे तो मैं आपको सभी साइज़ का बताऊंगी कि आप इसको कैसे नापेंगे और कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले तो देखिए हमें क्या करना है, हम इस चित्र की पूरी लंबाई नाप लेते हैं इस तरह से। तो यहाँ पर जैसे देखिए ये साढ़े आठ इंच है, तो हम इसमें दो इंच एक्स्ट्रा पट्टी कट करेंगे। आप किसी भी फैब्रिक से इसको बना सकते हैं। तो जैसे ये साढ़े आठ इंच है तो हम साढ़े दस इंच की पट्टी कट करेंगे। यहाँ पर देखिए मैंने ये गोटा पट्टी का फैब्रिक लिया है और इसकी लंबाई आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पर देखिए ये है साढ़े दस इंच। अब मैं आपको चौड़ाई बता देती हूँ। हम देखिए यहाँ से ये जो फ्रेम है इसकी इस चीज़ को नापेंगे जो इतना हिस्सा होता है, किसी भी फ्रेम का हो, इसमें जैसे इतना है, किसी में चौड़ा भी होता है, तो जितना भी ये चीज़ है उसको हम पहले नाप लेंगे। अब जैसे देखिए ये हमारा यहाँ पर एक इंच है, तो एक इंच का हम डबल करेंगे, दो इंच हो गया, और उससे हम एक या डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे। अगर आपको मोड़ने का थोड़ा सा ज़्यादा लेना है तो आप डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लें, नहीं तो आप एक इंच एक्स्ट्रा लें। तो यहाँ पर देखिए इसकी जैसे, सॉरी हमें यहाँ से नापना था क्योंकि पहले हमने ये वाली पट्टी कट की थी, तो यहाँ पर भी देखिए एक इंच ही है, तो हम इसको डबल लेंगे दो इंच और उससे मैं डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लूँगी, साढ़े तीन इंच चौड़ी पट्टी लूँगी। तो देखिए इस पट्टी को मैंने साढ़े तीन इंच चौड़ी लिया है। और ऐसे ही हम नीचे वाले हिस्से को नापेंगे, पहले इसकी लंबाई नाप लेंगे। तो लंबाई देखिए यहाँ पर इसकी है ये सवा छः इंच और यहाँ पर दो इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ी सी इसको एक्स्ट्रा लिया है। यहाँ पर देखिए मैंने इसको साढ़े आठ इंच लंबाई में लिया है और चौड़ाई सेम इसके बराबर है। तो यहाँ पर हमने देखिए साढ़े तीन इंच इसकी चौड़ाई ली है। तो इस तरह से हम चार पट्टी कट करेंगे। पहले लंबाई का मेज़रमेंट लेंगे, फिर चौड़ाई का मेज़रमेंट लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने चार पट्टियों को कट किया हुआ है।
ये लंबाई वाली पट्टी है दोनों और ये चौड़ाई वाली पट्टी है। अब इन पट्टियों को हमें क्या करना है, सबसे पहले एक पट्टी को लेंगे और इसको यहाँ से ऐसे मोड़ेंगे और एक बार ऐसे मोड़ देंगे और इसकी पूरी किनारी पर यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। सेम ऐसे ही हम इधर से करेंगे, इसको मोड़ देंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो इसी तरह से हमें चारों पट्टियों को सिल करके तैयार कर लेना है। चारों पट्टियों को स्टिच करके देखिए यहाँ पर हमने रेडी कर लिया है। अब मैं आपको बताती हूँ सभी साइज़ में आप इसको कैसे बनाएंगे। तो जैसे कि देखिए आपके पास जो भी भगवान जी का चित्र होगा उसको आप लेंगे। सबसे पहले उसकी लंबाई नाप लेंगे, जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्ट में बताया है। लंबाई नाप कर दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे और फिर फिर उसकी ये वाली चीज़ नापेंगे और उसकी ये चीज़ को नाप के आप एक या डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो जिस भी साइज़ का आपके पास फ़ोटो फ्रेम है इसी तरह से नापिए, ये साइड लंबाई भी और ये भी, और से इसी तरह से आप इस ड्रेस को बना सकते हैं। तो चलिए अब देखिए हमने यहाँ पर इसको ये सिल लिया है। तो अब हम लेस लेंगे और इस पट्टी की एक साइड पर हम इस लेस को ऐसे अटैच करेंगे। चारों पट्टियों पर हमें एक एक साइड में लेस को अटैच करना है। तो इस तरह से इनको तैयार कर लेंगे। लेस लगाने के बाद अब देखिए हम सबसे पहले एक पट्टी को लेंगे और इसको यहाँ से ऐसे मोड़ देंगे। सीधी साइड नीचे है, उल्टी साइड ऊपर, ऐसे मोड़कर यहाँ पर एक साइड में इस तरह से सिलाई लगा देंगे और सिलाई लगाने के बाद इसको हम यहाँ से पलट देंगे। इस तरह से ही हमें चारों पट्टियों पर सिलाई लगाकर इसको पलट लेना है। सिलाई लगाने के बाद देखिए इसको हमें ऐसे पलटना है। यहाँ से हम इस तरह पलट लेंगे और इस कॉर्नर को किसी चीज़ की हेल्प से ऐसे सेट कर लेंगे। अब देखिए हमें क्या करना है, हमें ये चित्र लेना है और इस चित्र के ऊपर देखिए ये इस वाली साइड की पट्टी है, यहाँ पर हम इसको ऐसे डालेंगे और इसके बाद यहाँ पर देखिए मार्क लगाएंगे इस तरह से। हमारा ये इतना बिल्कुल सेट आ रहा है तो यहाँ पर एक मार्क लगा देंगे और इतना सिलाई का छोड़ देंगे। बाकी जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर देंगे। तो इस पर भी यहाँ से हम ऐसे उल्टा कर करके सिलाई लगा देंगे और सिलाई लगा करके इसको पलट लेंगे। तो ये एक साइड की पट्टी इस तरह से तैयार हो जाएगी। सेम ऐसे ही हमें लंबाई वाली पट्टी तैयार करनी है। यहाँ से देखिए हम इस पट्टी को ऐसे डाल देंगे और ऐसे डालने के बाद यहाँ पर देखिए इस पर ऐसे मार्क लगाएंगे। जितना हमारा ये सेट आ रहा है उतने पर मार्क लगा देंगे और इतना सिलाई का छोड़ देंगे। बाकी पट्टी को एक्स्ट्रा को हम कट कर देंगे। इसलिए हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा ले, लेते हैं जिससे कि ये छोटा ना हो। तो हम इनको चारों पट्टियों को इसी तरह से सेट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी इस चित्रपट की ड्रेस बन करके बिल्कुल रेडी हो गई है। ये फ्रंट से इसका लुक कुछ ऐसा है और पीछे से भी दिखा देती हूँ आपको। पीछे से ये इस तरह से आएगी। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही कम टाइम में हमने इस चित्रपट की ड्रेस को तैयार कर लिया है। तो आप भी अपने मंदिर में जितने भी आपके पास चित्रपट हैं, जितने भी ये फ़ोटो फ्रेम हैं, सबके लिए आप एक बार इस ड्रेस को ज़रूर ट्राई करें। और आज की वीडियो आपको कैसी लगी, अगर पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए राधे राधे।